नमस्कार प्रिय विद्यार्थियों, संस्कृतम् में आपका स्वागत है। आज हम अपने सत्रहवें पाठ में विधिलिंग लकार को सीखेंगे। विधिलिंग जो लकार है हमारा, वो कर्तव्य को दिखाता है। कर्तव्य यानी करना चाहिए, वह ऐसा करे, उसे ऐसा करना चाहिए, उसे पढ़ना चाहिए, उन्हें खेलना चाहिए, हमें सत्य बोलना चाहिए, वह हिंसा से दूर रहे, सब लोग वेद पढ़ें या सब लोगों को वेद पढ़ना चाहिए, एक ही बात है। तो इस तरह से हम इसका अनुवाद करेंगे और इस तरह के हिंदी वाक्य जो हैं उसकी संस्कृत हम कैसे बनाएंगे, संस्कृत में कैसे अनुवाद करेंगे, वो हमने आज सीखना है। इसे हम विधिलिङ् लकार कहेंगे। तो प्रारंभ करते हैं। पठ, पढ़ना, वर्ब से, धातु से। ठीक वैसे ही जैसे हम पहले करते आए हैं, जो हमारे लकार हैं एक वचन, द्विवचन, बहुवचन में उसके रूप चलते हैं तीन वचनों में, और पुरुष प्रथम, मध्यम, उत्तम, तीन पुरुष उसमें रहते हैं। पठेत, पठेताम, पठेयुः, पठेः, पठेतम, पठेत, पठेयम, पठेव, पठेम, ये रूप इसमें रहेंगे। इन्हें अच्छे से कंठस्थ कर लीजिए। पर्याप्त अभ्यास मैं आपका करवा दूंगा इस वीडियो के माध्यम से। आ, कई अलग-अलग वर्ब हम देखेंगे इसमें। अभी हम इसके अलग-अलग अर्थ देख लेते हैं वचन और पुरुष के अनुसार। तो पठेत, इसका अनुवाद रहेगा उसे पढ़ना चाहिए या वह पढ़े। पठेताम, उन दोनों को पढ़ना चाहिए। अब देखिए संस्कृत कितनी गहरी भाषा है, कितनी शक्तिशाली भाषा है कि एक ही शब्द में यह जो कह सकती है, हिंदी में उसे कहने के लिए इतना बड़ा एक वाक्य चाहिए, एक शब्द में नहीं कह सकती हिंदी। इंग्लिश को भी वाक्य चाहिए, they should read, they should learn, English को भी कई शब्द चाहिए, लेकिन संस्कृत पठेताम, पठेयुः, उन सबको पढ़ना चाहिए। पठेहे, तुमको पढ़ना चाहिए। पठेतम, तुम दोनों को पढ़ना चाहिए। पठेत, तुम सबको पढ़ना चाहिए। पठेयम, मुझे पढ़ना चाहिए। पठेव, हम दोनों को पढ़ना चाहिए। पठेम, हम सबको पढ़ना चाहिए। ठीक वैसे ही पहले की तरह जो प्रथम पुरुष होता है वह वह वे दो वे, इस पे चलता है। मध्यम पुरुष तुम, तुम दोनों, तुम सब, इस पे चलता है। और उत्तम पुरुष मैं, हम दोनों और हम, हम सब, इसके अनुसार चलता है।
पहली जो लाइन है ऊपर से नीचे एक वचन की रहती है, दूसरा द्विवचन और बहुवचन, इसमें कोई परिवर्तन नहीं होता है। इसी के अनुसार हम इन लकारों को जचाते हैं और उन्हें कंठस्थ करने में, याद करने में भी बड़ी ही सरलता, सहजता रहती है, उन्हें लंबे समय तक याद रखा जा सकता है। तो आगे हम दूसरी वर्ब लेते हैं, गम का मतलब है जाना। तो गच्छेत वह जाए, उसे जाना चाहिए। गच्छेताम उन दोनों को जाना चाहिए। गच्छेयु उन सबको जाना चाहिए। गच्छे तुम्हें जाना चाहिए। गच्छेतम तुम दोनों को जाना चाहिए। गच्छेत तुम सबको जाना चाहिए। गच्छेयम मुझे जाना चाहिए, मैं जाऊं, इस तरह से। गच्छेव हम दोनों को जाना चाहिए, हम दोनों जावें। गच्छेम हम सबको जाना चाहिए या हम जावें, हम जाएं। अगला जो हमारा धातु है, वर्ब है, भू होना। भवेत, भवेताम, भवेयुः, वह होवे, वे दो होवें, वे सब हों, होवें। भवेः तुम हो, भवेतम तुम दोनों हो, भवेत तुम सब हो, या तुम्हें होना चाहिए, तुम दो को होना चाहिए, तुम सबको होना चाहिए। भवेयम मुझे होना चाहिए, भवेव हम दोनों को होना चाहिए, भवेम हम सबको होना चाहिए। नी ले जाना, नयेत, अब मैं हिंदी नहीं बनाऊंगा, अपने अपने दिमाग पर थोड़ा जोर डालना है। नयेत, नयेताम, नयेयुः, नयेहे, नयेतम, नयेत, नयेयम, नयेव, नयेम। पच पकाना, पचेत, पचेताम, पचेयुः, पचेहे, पचेतम, पचेत, पचेयम, पचेव, पचेम। इस तरह से हिंदी अब अपने आप, आप आपके दिमाग में बनने लगती है। जी जीतना, जयेत, जयेताम, जयेयुः, जयेहे, जयेतम, जयेत, जयेयम, जयेव, जयेम। मुझे जीतना चाहिए, हम दो को जीतना चाहिए, हम सबको जीतना चाहिए। जयेयम, जयेव, जयेम। आगे है दृश्य देखना, पश्येत उसे देखना चाहिए, पश्येताम वे दोनों देखें या उन दोनों को देखना चाहिए, पश्येयुः वे देखें उनको देखना चाहिए। पश्येहे, पश्येतम, पश्येत, पश्येयम, पश्येव, पश्येम।
रक्ष, रक्षा करना। रक्षेत, रक्षेताम, रक्षेयुः, रक्षेः, रक्षेतम, रक्षेत, रक्षेयम, रक्षेव, रक्षेम। वद, कहना। वदेत, वदेताम, वदेयुः, वदेः, वदेतम, वदेत, वदेयम, वदेव, वदेम। स्था, बैठना। तिष्ठेत, तिष्ठेताम, तिष्ठेयुः, तिष्ठेः, तिष्ठेतम, तिष्ठेत, तिष्ठेयम, तिष्ठेव, तिष्ठेम। यज, यज्ञ करना, यज्ञ करना, हवन करना। यजेत, उसे यज्ञ करना चाहिए। यजेताम, यजेयुः, यजेः, यजेतम, यजेत, यजेयम, यजेव, यजेम। पिब, पीना। पिबेत, उसे पीना चाहिए। पिबेताम, पिबेयुः, पिबेः, पिबेतम, पिबेत, पिबेयम, पिबेव, पिबेम। याच, मांगना। याचेत, याचेताम, याचेयुः, याचेः, याचेतम, याचेत, याचेयम, याचेव, याचेम। हस, हंसना। हसेत, हसेताम, हसेयुः, हसेः, हसेतम, हसेत, हसेयम, हसेव, हसेम। कथ, कहना। कथयेत, कथयेताम, कथयेयुः, कथयेः, कथयेतम, कथयेत, कथयेयम, कथयेव, कथयेम। अब हम कुछ वाक्यों की रचना करेंगे विधिलिङ् लकार का प्रयोग करते हुए। संस्कृत में कुछ वाक्य देखेंगे। सह पठेत, हिंदी बनाने की कोशिश कीजिए। सह पठेत। बालकाः संस्कृतं पठेयुः। बालकाः संस्कृतं पठेयुः। मनुष्यः सत्यं वदेत। मनुष्याः सत्यं वदेयुः। मुझे आशा है कि आपने इन सब का हिंदी अनुवाद कर दिया होगा, फिर भी मैं बता देता हूँ। सह पठेत, उसे पढ़ना चाहिए या वह पढ़े। बालकाः संस्कृतं पठेयुः, बालकों को संस्कृत पढ़नी चाहिए। मनुष्य सत्यम वदेत, मनुष्य को सत्य बोलना चाहिए या मनुष्य सत्य बोले। मनुष्याः सत्यम वदेयुः, मनुष्यों को सत्य बोलना चाहिए या मनुष्य सत्य बोलें, बोलें बहुवचन में बोलें हो जाएगा।
शीतलम जलम पिबेत, शीतल जल पीना चाहिए। हमने कर्ता नहीं लिया है कि किसको पीना चाहिए, तो पिबेत में अपने आप है, किसी एक के बारे में हम कह रहे हैं, यानी हर किसी को पीना चाहिए। शीतल जल पिया जाना चाहिए। शुद्धम जलम पिबेत, शुद्ध जल पीना चाहिए। अशुद्धम जलम न पिबेत, अशुद्ध जल नहीं पीना चाहिए। सैनिकाः देशम रक्षेयुः, सैनिक देश की, सैनिकों को देश की रक्षा करनी चाहिए या सैनिक देश की रक्षा करें, ऐसा अनुवाद बन जाता है। तो प्रिय विद्यार्थियों, ये हमने विधिलिंग लकार देखा जिसमें समय नहीं बताया जाता है। ये कोई टेंस नहीं है, ये समय नहीं बताता है, ये कर्तव्य को बताता है। संस्कृत में दो प्रकार के लकार होते हैं, टेंस को बताने वाले, समय को बताने वाले, और दूसरे अकालिक, काल की जहाँ बाध्यता नहीं है। ये विधिलिंग जो लकार था वो अकालिक था, इसमें समय का बंधन नहीं होता है। तो वीडियो को शेयर और लाइक आपको करना चाहिए, आ, करना चाहिए मैं कह रहा हूँ विधिलिंग लकार में। और हमारे चैनल को, हमारे अपने चैनल जो नॉलेजोलॉजी, इसको सब्सक्राइब करना चाहिए ताकि संस्कृत का प्रचार और प्रसार करने में आप अपना योगदान दे सकें। धन्यवाद। ऐसे ही वीडियोज़ को देखते रहिए और संस्कृत सीखते रहिए। नमस्कार।